Hello and good morning to all my dear students. My dear students, जो क्रैश कोर्स हम लोग का चल रहा है, जो कि 30 दिसंबर तक कंप्लीट होगा physics का 100 days के अंदर, उसमें हम लोग current electricity का चैप्टर my dear पढ़ रहे हैं। और current electricity में ऑलरेडी आपका 7 लेक्चर हो चुका है, हम लोग को 10 लेक्चर में कंप्लीट करना है और 7 लेक्चर आपके हो चुके हैं, तो 3 लेक्चर हम लोग का बाकी रह गया है। और ये 3 वही लेक्चर है my dear जहाँ से इस चैप्टर से अगर बड़े क्वेश्चंस की बात की जाए तो आते हैं। जैसे कि अगर 5 नंबर के क्वेश्चंस की अगर बात की जाए एग्जाम के अंदर, तो 5 नंबर के क्वेश्चंस यही आज के जो लास्ट के जो 3 लेक्चर हैं आपके यहाँ से आते हैं my dear. वैसे ये जो आपका current electricity chapter है, इससे मोस्टली चांस यही रहता है कि ऑब्जेक्टिव और 2 नंबर के क्वेश्चन आएंगे, लेकिन अगर कभी बड़ा क्वेश्चन आ जाए 5 नंबर के क्वेश्चन, तो उसकी पूरी की पूरी संभावना यही है कि लास्ट जो 3 लेक्चर आपका होने वाला है आज, कल और परसों, इन 3 दिनों में जो हम लोग पढ़ेंगे वही आपके 5 नंबर के क्वेश्चन में आता है my dear. तो आज का लेक्चर हम लोग जो शुरू कर रहे हैं my dear, उससे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि कल का लेक्चर जो आपने देखा उसमें हमने इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ सेल की बात की थी। इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ सेल के लिए हमारे पास फॉर्मूला आ गया था my dear, E minus V by V into capital R, जहां ई सेल का विद्युतवाहक बल ई एम एफ था और V विभवांतर था जो रेजिस्टेंस के क्रॉस होता है, और ये बाहरी प्रतिरोध है, ये आंतरिक प्रतिरोध, ये बाहरी प्रतिरोध, ये विद्युतवाहक बल और ये वोल्टेज हो गया जो रेजिस्टेंस लेता है। यानी कि ये जो फॉर्मूला का इस्तेमाल करके आपको क्या करना है, कुछ न्यूमेरिकल्स, 2-3 न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस आप सभी को my dear करनी है। इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ सेल पे आपको 2-3 न्यूमेरिकल की प्रैक्टिस my dear करनी है, या एनसीईआरटी बुक में जो क्वेश्चन दिया होगा इंटरनल रेजिस्टेंस का, वो जरूर आपको क्वेश्चन करना है my dear. अब हम लोग आज का लेक्चर, लेक्चर जो शुरू कर रहे हैं वो यकीन मानिए इससे इंपॉर्टेंट कोई टॉपिक किसी साल भी current electricity chapter से कोई होता नहीं है। जैसे कि मैं आप सभी को बताऊं, जिस तरीके से इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के अंदर पहले चैप्टर में हम लोग कूलम्स लॉ पढ़ते हैं my dear, Coulomb's law, जिसके बारे में मैं आपको बोलता हूं कि पिछले साल अगर क्वेश्चन आया है तो इस साल ऐसा नहीं आए, ऐसा हो ही नहीं सकता। कूलम्स लॉ से क्वेश्चन हमेशा किसी न किसी फॉर्म में आता रहता है एग्जाम के अंदर। उसी तरीके से जो अब जो हम लोग पढ़ने वाले हैं current electricity में, किरचॉफ्स का लॉ, लॉज ऑफ किरचॉफ्स या किरचॉफ्स का नियम क्या होता है, तो KIRCHHOFF'S LAW जो है बिल्कुल कूलम्स लॉ के जैसा है। किस व्यू में अगर देखा जाए, एग्जाम में आने की अगर बात की जाए तो हर साल हर दम KIRCHHOFF'S LAW से कोई ना कोई क्वेश्चन घूम फिर के आता ही है my dear. तो आप इसकी इंपॉर्टेंस को समझ गए होंगे कि KIRCHHOFF'S LAW यानी आज जो हम लोग पढ़ेंगे my dear, वो पूरे current electricity का मोस्ट इंपॉर्टेंट लेक्चर आज होने वाला है। एक सेकंड लेक्चर था जिसमें कॉन्सेप्ट के व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट था, लेकिन आज का लेक्चर आपके exam के व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है my dear पूरे current electricity में। तो बिना समय गंवाए हम लोग सीधे शुरू करते हैं अपना current electricity का most important topic my dear, क्या? KIRCHHOFF'S LAW। KIRCHHOFF'S LAW Hindi और इंग्लिश में नाम पढ़ेंगे तो आपको थोड़ी बहुत चेंजिंग हो सकती है, पर आपको ध्यान उतना नहीं देना है, नाम है भाई, नाम ऐसे ही लिखा जाएगा। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूरे current electricity का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है KIRCHHOFF'S LAW। अब बोला किरचॉफ ने क्या नियम दिया है, तो बोला सर दो नियम दिया है। किसके बारे में? सर्किट से रिलेटेड बारे में इन्होंने दिया है। परिपथ, विद्युत परिपथ जो होता है, इलेक्ट्रिकल जो सर्किट होता है my dear, उसी से संबंधित इन्होंने दो लॉ दिया है। ठीक, तो इनके लॉज पढ़ेंगे हम लोग। सबसे पहले पढ़ेंगे फर्स्ट लॉ, किरचॉफ्स का प्रथम नियम की बात करेंगे, फर्स्ट लॉ की बात करेंगे। इनके फर्स्ट लॉ को my dear क्या कहा जाता है? junction law. क्या कहा जाता है? बोला junction law या current law. आप सभी लोग अपना पेन और कॉपी उठाएँ और फटाफट नोट्स बनाना शुरू कर दें my dear, क्योंकि नोट्स का ही रिवीजन आपको बार-बार करना है। आप हर बार वीडियो देख के रिवीजन नहीं कर सकते, तो आप बार-बार जो है अपनी कॉपी का रिवीजन करना है, उसके लिए आपकी कॉपी में नोट्स बनाना जरूरी है। और ये रहा आपके सामने सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक KIRCHHOFF'S LAW। किरचॉफ्स का पहला लॉ आपके सामने आ गया है। देखिए फर्स्ट लॉ, ये रहा junction law, ये है current law, यानी कि तीनों नाम क्या है, सेम ही है। अब इसको जरा हिंदी वाले बच्चों के लिए लिख दूं, जंक्शन का मतलब होता है संधि, इसको बोलते हैं हम लोग संधि का नियम। जंक्शन का मतलब हो गया जहां दो चार चीजें आकर के मिलती हैं। या करंट का नियम का मतलब क्या हो गया, धारा का नियम। करंट का मतलब धारा। अब फर्स्ट लॉ का मतलब तो समझ ही सकते हैं, प्रथम नियम।
तो किरचॉफ्स ने दो नियम दिया है। पहला नियम है आपका किरचॉफ्स का junction law और दूसरा हम लोग पढ़ेंगे आपका loop law, जिसे हम लोग voltage law भी बोलेंगे। तो विद्युत परिपथ में, इलेक्ट्रिक सर्किट में मेनली करंट और वोल्टेज दो की बात होती है। तो इन्हीं दो पे उन्होंने दो लॉ विद्युत परिपथ में दिया है, एक करंट के लिए दिया है और एक वोल्टेज के लिए दिया है। तो करंट के लिए current law, थोड़ी देर में हम लोग फिर voltage law पे भी आएंगे। तो सबसे पहले चलते हैं my dear Kirchhoff's के फर्स्ट लॉ पे और बात करते हैं कि ये अपने फर्स्ट लॉ में क्या बातें बोलते हैं my dear, क्या बातें ये कहते हैं, वो जरा आप लोग ध्यान से सुनिएगा। किरचॉफ्स कहते हैं कि कोई सर्किट का कोई जंक्शन ले लीजिए, ऐसा नहीं कि कहीं पर भी किसी इलेक्ट्रिकल सर्किट में किसी एक पर्टिकुलर जंक्शन को उठाइए। जंक्शन का मतलब मैं बार बार बोल रहा हूं क्या कि जहां पे दो चार चीज़ें आकर के आपस में मिलती हों my dear. इसका मतलब है कि अगर हम सिंपल समझने की या समझाने की कोशिश करूं आपको, तो मान लीजिए दो चार तार को आपने जोड़ दिया है एक जगह पे, तो जहां पे हम जोड़ते हैं वो एक जंक्शन हो गया, जहां से तीन चार तार आपके मिल रही हैं आपसे। तो मान लीजिए कि कुछ इस तरह की कंडीशन बनी हुई है, ये आपका क्या है, जंक्शन है। ये एक तार था, एक तार ये था, एक तार ये था और एक तार आपका ये था। चार तारों को हमने यहाँ पे जोड़ दिया। तो जहां जोड़ रहे हैं यही हमारा क्या कहलाएगा my dear, यही हमारा जंक्शन कहलाया, यही हमारा क्या कहलाया, जंक्शन कहलाया। ठीक है, अब जो है ये कहते हैं कि किसी भी सर्किट में अगर हम कोई जंक्शन सेलेक्ट करें तो इस जंक्शन पर एक पर्टिकुलर टाइम पर जितना करंट आ रहा होगा उसी टाइम, उसी एट ए टाइम उतना ही करंट बाहर निकल जाता है। बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत आसान तरीके से और एकदम आराम आराम से मैं इस बात को समझा रहा हूं क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है ये। किरचॉफ्स का junction law दिमाग में बैठाइए, क्या कहता है कि कोई परिपथ है, कोई सर्किट है और सर्किट का ये कोई जंक्शन है, तो जंक्शन पे जितना भी करंट आएगा जिस टाइम पे, उसी टाइम पे बिना समय लगाए हुए उसी टाइम पे करंट, उतना ही करंट क्या हो जाता है, बाहर चला जाता है my dear. अगर आप एक तार लीजिए, एक तार लीजिए और एक दूसरा तार ला करके इसमें जोड़ दीजिए, ठीक है my dear. अब जैसे जोड़ेंगे तो यहाँ जंक्शन बन गया, ज्वाइंट बन गया। अब अगर आप इसमें करंट सप्लाई करते हैं तो ऐसा थोड़ी ना है कि यहाँ करंट आएगा और जंक्शन पे आराम से बैठ जाएगा, चाय नाश्ता पानी करेगा my dear और सोच लेगा कि भाई अब चलो ठीक है, अब आराम कर लिया, अब आगे बढ़ते हैं, तो फिर इस वाले तार में आगे बढ़ेगा। ऐसा होता है क्या? बोला my dear नहीं होता है। जैसा यहाँ से करंट आया वैसे इस जंक्शन से जुड़ा जो दूसरा तार है तुरंत उसी टाइम पे क्या हो गया, करंट उसमें पास कर गया, निकल गया। ऐसा होता है। यही बात आपके किसने बता रखा है, किरचॉफ्स ने बता रखा है कि किसी भी जंक्शन पर जितना करंट आएगा उसी समय, उसी समय उतना करंट बाहर निकल जाएगा my dear. ठीक है, इसका मतलब ये हो गया my dear कि अगर ये I one current आ रहा है और ये आई टू आ रहा है और इधर से I three बाहर निकल रहा है, उधर से आई फोर बाहर निकल रहा है, इसका तो मतलब ये हो गया my dear कि जितना करंट अगर आएगा उतना करंट जाएगा भी। ये बोलते हैं किरचॉफ्स। तो आ कौन रहा है इस जंक्शन पे? बोला सर I one भी आ रहा है और आई टू भी आ रहा है, तो मतलब टोटल कितना आया? बोला I one plus I two आया। करंट स्केलर क्वांटिटी होता है, ध्यान रखिएगा, करंट स्केलर क्वांटिटी होता है, आप डायरेक्टली ऐड कर सकते हैं, पहले ही पढ़ा चुका हूं आप सभी को। I one में आई टू जोड़ देंगे तो टोटल करंट क्या हो रहा है, यहाँ आ रहा है। बोला आ गया, ये बराबर होना चाहिए कि, किसके, जितना करंट यहाँ से बाहर निकल जाता है। बोला किस, कितना करंट बाहर निकल रहा है, बोला I three भी बाहर निकल रहा है my dear और आई फोर भी बाहर निकल रहा है। तो I three में आई फोर जोड़ देंगे तो बराबर होना चाहिए किसके, I one plus I two के बराबर होना चाहिए। यही किरचॉफ्स का फर्स्ट लॉ है, जिसे हम लोग current law बोलते हैं। कि इसके बारे में current law क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि किसकी बात की जा रही है, करंट की बात की जा रही होती है। तो मुझे आशा है आप सभी को समझ में आ गया होगा किरचॉफ्स ने फर्स्ट लॉ में अपनी क्या बातें कही हैं। अब इसी इन्हीं की इसी बात को दूसरे फॉर्म में भी कहा जा सकता है। बोला दूसरे रूप में कैसे कहेंगे, तो दूसरे रूप में जरा ध्यान से समझिए। क्या मैं इन सभी को, या फिर एक काम करता हूं, पहले इसका डेफिनेशन लिख देता हूं फिर इस पे चर्चा करता हूं, ठीक है। डेफिनेशन पहले लिख लीजिए, डेफिनेशन नहीं स्टेटमेंट बोलेंगे, ठीक है। स्टेटमेंट पहले my dear लिख लेंगे। स्टेटमेंट लिखिए किरचॉफ्स के, किरचॉफ्स के लॉ का, फर्स्ट लॉ का, the summation of all the incoming current at a junction is equal to or equal to summation of all the outgoing current from that junction. Shortcut में इसको एक लाइन में क्या लिखते हैं, अगर एक लाइन में आपको my dear याद रखना है तो आप कहेंगे कि incoming current is equal to outgoing current. अगर आपसे कोई पूछता है कि किरचॉफ्स का फर्स्ट लॉ बताइए, तो एक शब्दों में अगर आपको कहने की बात की जाए तो आप यही कहेंगे कि incoming current is equal to outgoing current. यही तो बोलता है किरचॉफ्स का फर्स्ट लॉ my dear. ठीक है, फटाफट इंग्लिश मीडियम वाले नोट कर लेंगे my dear. इसे फिर मैं मिटा करके हिंदी में लिखता हूँ। हिंदी मीडियम के बच्चों के साथ मैं बार-बार एक बात बोलता हूँ कि आप सभी को घबराने की ज़रूरत नहीं है कि हिंदी में नहीं पढ़ाई होता है, ऐसा कुछ नहीं है। आप देख सकते हैं कि हर टॉपिक को मैं हिंदी में लिखने की कोशिश ज़रूर करता हूँ। शायद इक्का दुक्का ऐसा जगह होता है जहाँ नहीं लिख पाता हूँ, तो आपको थोड़ी बहुत इंग्लिश my dear, थोड़ा सा भी इंग्लिश आना ही चाहिए अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं तो। ठीक है, हिंदी में लिख लीजिए। किरचॉफ के अनुसार, किरचॉफ के अनुसार किसी परिपथ के किसी जंक्शन पर, किसी परिपथ के किसी जंक्शन पर आने वाली कुल धारा का योग जाने वाली जंक्शन से जाने वाली लिख सकते हैं, जाने वाली कुल धारा के योग के बराबर होता है। आप सुन के भी, हिंदी के बच्चे सुन के भी आसानी से लिख सकते हैं और बोर्ड पे आपके सामने है ये है। ठीक, इसका मतलब सर ये हो गया। अब आप फोटो बना लेंगे, ऐसे बना लेंगे। अगर यहाँ आपको समझने में दिक्कत है तीर तो ऐसे बना लीजिए। ये I one, I two, I three, I four. तो इस फोटो के हिसाब से ये हमारा जंक्शन है। That is का निशान दीजिएगा और I one plus I two is equal to I three plus I four. तो डेफिनेशन जो स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट लिखने के बाद साइड में ये फोटो बना लेंगे और ये लिख लेंगे, स्टेटमेंट इनका वेरीफाई हो जाएगा। तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपसे कुछ और पूछता है my dear, ठीक है, वो मैं अभी थोड़ी देर में चर्चा करूंगा। लेकिन टू मार्क्स क्वेश्चन में आपका आता है कि किरचॉफ्स के लॉ लिखिए। तो किरचॉफ्स का एक लॉ लिखने से आपके दो नंबर नहीं मिलने वाले हैं। किरचॉफ्स के दोनों लॉ my dear आपको लिखना पड़ेगा। एक नंबर फर्स्ट लॉ के लिए, दूसरा सेकंड लॉ के लिए आपको मिलता है। ठीक, तो दो मार्क्स में आपको किरचॉफ्स का लॉ लिखने के लिए आता है और इसी से रिलेटेड पांच नंबर का क्वेश्चन होगा जो हम लोग कल डिस्कस करेंगे।
ये लिख लिए। अब my dear देखेंगे जरा ध्यान से समझ के देखिए, तो क्या my dear मैं इसको I one plus I two और ये I three आएगा इधर तो क्या हो जाएगा, बोला माइनस, और आई फोर भी आएगा तो क्या हो जाएगा माइनस, बराबर जीरो लिख सकता हूँ। ये दोनों को इधर लेके आइएगा तो दोनों माइनस में हो जाएगा, इधर प्लस में है दोनों, इधर आएगा तो माइनस में, इधर क्या बच गया जीरो। बोला ठीक है सर बिल्कुल लिख सकते हैं। अब जरा my dear क्या लिख सकते हैं, I one plus I two, और इसको क्या लिख सकते हैं जरा देखिए ध्यान से, माइनस का I three plus minus का I four is equal to zero. क्या my dear मैं ऐसे लिख सकता हूं, बताइए। बोला बिल्कुल लिख सकते हैं सर, ये माइनस है तो माइनस के साथ रख दिया, फोर माइनस में है बोला माइनस के साथ रख दिया, प्लस बीच में लगा दिया, बस पॉजिटिव में रिप्रेजेंट करना था हमको, तो प्लस माइनस क्या होगा, बोला माइनस ही होगा, वही बात है, प्लस माइनस क्या होगा माइनस ही होगा, वही बात है। पर अब आपको क्या नजर आ रहा है, इसका इस, इसी को हम लोग दूसरे फॉर्म में कैसे बोलेंगे, वो ऐसे बोलेंगे कि I one plus I two plus I three plus I four is equal to zero. मतलब ये हो गया कि किरचॉफ्स का इसी स्टेटमेंट को दूसरे फॉर्म में हम कैसे बोलेंगे, तो कुछ इस तरह से बोलेंगे कि किसी परिपथ में, किसी सर्किट के किसी जंक्शन पर, किसी भी जंक्शन पर जो टोटल करंट मिलेगा ना, जो टोटल करंट होगा उस सभी करंट का जो समेशन होगा वो किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर होता है। सभी करंट के, जो देखिए यहाँ पे कितना करंट था, बोला चार करंट है, वो भले आ रहा है जा रहा है मतलब नहीं है my dear, उससे टोटल करंट कितना मिल रहा है टोटल, बोला चार है वहां पे, तो चारों करंट का समेशन किसके बराबर होता है, जीरो के बराबर होता है। है यही बात, जो बात ये है वही बात ये है, कहने का तरीका my dear बस बदल गया है और कुछ कुछ नहीं। तो इसके बाद आप चाहें तो अपनी कॉपी में ये नोट कर लेंगे my dear. तो और करके, और करके, अथवा करके, और का मतलब अथवा, तो अथवा करके आप डेफिनेशन लिख लेंगे। इंग्लिश में पहले लिख, लिख देता हूं, the all the current meeting, इससे पहले समेशन जोड़ दीजिए, the summation of all the current meeting at the junction, meeting at the junction is equal to zero. Hindi में लिख लेंगे, हिंदी में लिखिए, किसी परिपथ के किसी जंक्शन, अच्छा जंक्शन को हम लोग बिंदु भी बोलते हैं, ध्यान रखिएगा, किसी जंक्शन पर मिलने वाली सभी धाराओं का बीजगणितीय योग शून्य होता है। यहाँ पे चाहें तो आप और भी एक शब्द जोड़ सकते हैं, अल्जेब्रिक। यहाँ my dear एक शब्द जोड़ लीजिएगा, the algebraic summation of all the current meeting at the junction is equal to zero. Algebraic जोड़ना थोड़ा जरूरी है क्योंकि ये बीजगणितीय योग, बीजगणितीय योग का मतलब होता है, एक बार समझा चुका हूं, अल्जेब्रिक का मतलब होता है प्लस माइनस साइन अगर है तो आपको लेके चलना है my dear. तो बोला माइनस साइन है इसीलिए माइनस इसके साथ लेकर के चलेंगे, तो समेशन तो कर ही रहे हैं, सबको जोड़ तो रही हैं, पर इसका साइन के साथ चल रहे हैं my dear. तो ये डेफिनेशन, ये आपका स्टेटमेंट लिख लेंगे। ये जो लाइन मैंने लिखा रखा है लास्ट में, इसी को मैंने लैंग्वेज में लिख दिया गया है, यानी इस किसी जंक्शन पे जितना भी करंट होगा सबको जोड़ने पे जीरो मिलना चाहिए my dear. ठीक है, ये नीचे में ये लिख लीजिएगा। चलिए, ये है my dear Kirchhoff's का फर्स्ट लॉ, जिसे हम लोग current law बोलते हैं। एकदम आराम आराम से हम लोग आज क्लास पढ़ रहे हैं, आराम आराम से सारी बातें समझेंगे। अब यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस की बात कर किया है मैंने, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्या आता है my dear. और यकीन मानिए दुनिया भर के exam में ये एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आ चुका है। क्या आया हुआ है, आपसे पूछेगा कि किरचॉफ्स का जो junction law होता है वो किस कंजर्वेशन ऑफ लॉ को फॉलो करता है। पूछ, ध्यान से सुनिए मेरी बात, किरचॉफ्स का junction law किस कंजर्वेशन ऑफ लॉ को फॉलो करता है, यानी किरचॉफ का जो junction law है, संधि का नियम है, वो किस संरक्षण सिद्धांत की बात करता है, किस संरक्षण सिद्धांत का पालन करता है, हिंदी में अगर बोले तो। तो बोला अगर ये आपको समझना है तो ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है। क्या सर देखिए करंट किसे बोलते हैं, बोला my dear charge के तो फ्लो को बोल रहे हैं, भाई चार्ज फ्लो हो रहा है, इलेक्ट्रॉन फ्लो हो रहा है, वही करंट है हमारे लिए। तो अगर ये चार्ज फ्लो हो रहा है और हम कह रहे हैं, किरचॉफ्स कह रहे हैं कि भाई जितना करंट आएगा उतना चला जाएगा, इसका मतलब इस जंक्शन पे तो कोई करंट नहीं रुकने वाला है, जितना आ रहा है उतना जा रहा है करंट, ये किरचॉफ्स बोल रहे हैं।
तो आपका करंट है क्या? बोला चार्ज का फ्लो है my dear. इसका मतलब जितना चार्ज आ रहा है उतना चार्ज जा रहा है। इसका मतलब क्या हुआ, जितना चार्ज आया उतना चार्ज चला गया। मतलब इस जंक्शन पे कोई चार्ज कंज्यूम हुआ, जंक्शन ने कुछ चार्ज अपने पास रख लिया, बोला नहीं रखा। इसका मतलब यही हुआ कि चार्ज क्या है, कंजर्व है my dear. Charge क्या है, कंजर्व है, जितना आया भी उतना चला गया। तो आप नोट में ये बात लिखेंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में बहुत बार बहुत बार पूछा गया है, लिख लेंगे my dear ये नोट में, the junction law follows the laws of conservation of charge. Hindi में लिख लेंगे, संधि का नियम आवेश संरक्षण सिद्धांत का पालन करता है। आवेश संरक्षण सिद्धांत का क्या करता है, पालन करता है। काफी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के भी उसे याद रखेंगे। संधि का नियम किसका पालन करता है, आपका आवेश संरक्षण सिद्धांत का, laws of conservation of charge को क्या करता है my dear, follow करता है। वीडियो रोक करके लिख लीजिएगा। चलिए अब इस पे मैं अगर छोटा सा एक एग्जाम्पल लेकर बताऊं, छोटा सा एग्जाम्पल लेकर के बताऊं तो चलिए जरा जरा छोटा सा एग्जाम्पल लेके चल रहा हूं, आप बताइएगा my dear. ये एक एग्जाम्पल हो गया किरचॉफ्स के junction law पे। कैसे, मान लीजिए कि इधर से 10 एम्पियर करंट आ रही है और इधर से 2 एम्पियर की करंट आ रही है, ठीक, यहां से 3 एम्पियर की करंट और यहां से 5 एम्पियर करंट आ रहा है, ठीक, यहां पर 10 एम्पियर करंट निकल रहा है। तो हमें बतानी है कि यहां पे करंट कितना होगा। बहुत आसान, अगर आपसे junction law से कभी numerical बन गया my dear, तो ऐसा ही कुछ numerical आपके exam में पूछा जाएगा अगर आपसे junction law में कभी क्वेश्चन बनता है तो my dear. ये एक एग्जाम्पल आप अपनी कॉपी में नोट कर लेंगे और आप समझ गए तो कभी क्वेश्चन अगर आ गया तो आपको देर नहीं लगेगी, चुटकियों में आप बता देंगे। जरा देखेंगे, पेन भी नहीं चलाना पड़ेगा आपको। देखिए junction law क्या बोलता है माय डियर कि जितना करंट आएगा उतना करंट जाएगा भी। आप जरा देखेंगे ये हमारा एक जंक्शन हो गया, तो यहाँ पे कितना करंट आ रहा है तो देखेंगे सर 10 एम्पियर यहाँ से आ रहा है और 2 एम्पियर यहाँ, यहाँ से आ रहा है, मतलब टोटल कितना आ गया उसके पास, जंक्शन के पास, बोला 12 एम्पियर आ गया सर। तो 12 आएगा तो इसका मतलब संधि का नियम कहता है कि 12 जाएगा भी, इसका मतलब 12 आया है तो 12 एम्पियर कहाँ चला जाएगा माय डियर, यहाँ चला जाएगा। ठीक है, ये 12 एम्पियर आ गया हमारा। अब बोला ये अब आगे जाएंगे तो सर ये जंक्शन मिलेगा, एक और जंक्शन मिलेगा। अब इस जंक्शन पे हम क्या देख रहे हैं कि 12 एम्पियर यहाँ से आ रहा है, यहाँ आया 12 एम्पियर और 3 एम्पियर ऊपर निकल गया, 3 एम्पियर निकल गया, तो 12 एम्पियर आया उसमें से 3 एम्पियर निकल गया, तो कितना एम्पियर बचा, बोला सर 9 एम्पियर बचा। अब 9 एम्पियर में देख रहे हैं नीचे, तो सर देख रहे हैं कि नीचे से 5 एम्पियर और आ रहा है, तो 9 एम्पियर हमारा यहाँ पहले बचा था और 5 एम्पियर और आ गया, तो 9 5 कितना हो गया माय डियर, 14 एम्पियर होगा। इसका मतलब इस जंक्शन पर टोटल करंट कितना आया, 14 एम्पियर। तो बोला 14 आया तो 14 जाएगा भी तो, तो बोला सर हाँ सर बिल्कुल 14 एम्पियर करंट हमारा क्या हो जाएगा, आगे जाने वाला भी है। अब बोला 14 यहाँ आया, ये 14 कहाँ जा रहा है, ये यहाँ जा रहा है, आगे जाएगा, इस जंक्शन पे पहुंचेगा 14 एम्पियर। तो माय डियर फिर से वही बात, जितना करंट आएगा उतना जाएगा भी। तो हम देख रहे हैं कि 14 एम्पियर आ रहा है और 10 एम्पियर इधर निकल गया, तो 10 एम्पियर अगर इधर निकल गया तो बचा 4 एम्पियर, 4 एम्पियर भी क्या होगा, दूसरे रास्ते से निकल जाएगा। तो बोला यही तो आई निकालना था, तो I is equal to my dear कितना आ गया, 4 एम्पियर हमारा आंसर हो गया। बहुत आसान क्वेश्चन है, ऐसा ही क्वेश्चन एग्जाम में आता है अगर आएगा कभी current law से क्वेश्चन माय डियर। बस आपको देखना है जंक्शन पे कितना आ रहा है, जितना आएगा उसको दूसरे रास्ते से बाहर भेज दीजिए। आप चाहें तो अपनी कॉपी में ये एग्जाम्पल नोट कर सकते हैं माय डियर, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं किरचॉफ्स के सेकेंड लॉ की माय डियर। अच्छा यहां पे नोट कर लेंगे, नोट एक और नोट लिख लीजिएगा जल्दी से, जल्दी से ये नोट लिख लेंगे। इनकमिंग करंट, आने वाली धारा, आने वाली धारा, इनकमिंग करंट को क्या लेना है my dear, positive sign convention, और आउटगोइंग करंट, जाने वाली धारा यानी निकलने वाली धारा, इसको क्या लेना है, निगेटिव। ये साइन कन्वेंशन लिख लेंगे किसके लिए, किरचॉफ्स के junction law के लिए साइन कन्वेंशन, मान्यता चिन्ह परिपाटी, हिंदी में बोलते हैं चिन्ह परिपाटी। अभी मैंने आपको बोला कि I one plus I two plus I three plus I four सबको जोड़ने पे जीरो हो जाएगा। तो बोला दुनिया में सर कभी ऐसा पॉसिबल है कि दो चार चीज़ों का आप जोड़िए और क्या हो जाए, जीरो हो जाए? बोला नहीं, जब तक कुछ पॉजिटिव और कुछ निगेटिव में नहीं होगा तब तक जोड़ने पे जीरो नहीं हो सकता। अगर सारे पॉजिटिव ही हैं तो फिर जीरो कैसे होगा, नहीं पॉसिबल है। बोला कुछ पॉजिटिव होगा और कुछ निगेटिव होगा। तो बोला वही पॉजिटिव निगेटिव कैसे होगा, तो हम मान लेंगे पॉजिटिव होगा जो आने वाली धारा है, किसी जंक्शन पर जितनी करंट आएगी उस सभी को पॉजिटिव मान लेंगे और उस जंक्शन से जितनी भी करंट निकलेंगी सबको निगेटिव मान लेंगे। और आप देखे भी थे अभी जो इक्वेशन मैंने लिखा था कि I one I two plus में था और I three I four क्या था, माइनस में था। I three I four बाहर निकल रहा था तो माइनस में था। तो ये साइन कन्वेंशन आप लिख लीजिएगा कि जो भी करंट आएगा उसको पॉजिटिव और जो करंट जाएगा जंक्शन से उसको निगेटिव माना जाता है। अरे भागो, चलिए अब आते हैं किरचॉफ्स के सेकेंड लॉ पे। My dear heading बनाएंगे second number, second law. Second law का नाम है voltage law या सबसे कॉमन नाम है loop law. हिंदी में सेकेंड लॉ को तो लिखने की जरूरत है नहीं, वोल्टेज, वोल्टेज का नियम, वोल्टेज का नियम, और इसको बोलते हैं हिंदी में, यही हमारा कॉमन है, बंदपास का नियम। लिख लेंगे। हिंदी मीडियम के बच्चे वोल्टेज को वोल्टेज ही बोलेंगे और लूप को बोलते हैं इंग्लिश में बंद पास, माने बंद चीज, loop law. तो loop law नाम ज्यादा कॉमन है हमारा किसका, किरचॉफ्स के सेकेंड लॉ का। अब इन बात, इनके बात को जरा ध्यान से समझना पड़ेगा आपको। किरचॉफ्स का जो voltage law है वो अगर my dear आपको सिर्फ लैंग्वेज की बात करेंगे हम लोग, लैंग्वेज में जो इनका स्टेटमेंट है सिर्फ वो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है exam के व्यू से। मैंने बोला दो नंबर में क्वेश्चन आता है किरचॉफ्स का junction law और किरचॉफ्स का आपका voltage law, दोनों, दोनों आपके exam में आता है, दोनों दो नंबर में क्वेश्चन में आपको लिखना पड़ता है।
पर जो बच्चे cbse के हैं my dear, cbse के बच्चों के लिए voltage law, loop law काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यहाँ से अक्सर exam में numerical पूछा जाता है। अगर बिहार बोर्ड की बात करें तो यहाँ से numerical नदारत, आपको दूर दूर तक कोई numerical exam में आपको यहाँ से नहीं मिलेगा my dear. यानी KIRCHHOFF'S LAW सबसे इंपॉर्टेंट होते हुए भी अगर बिहार बोर्ड की बात करें तो वहाँ पे numerical आपको नहीं मिलता है, लेकिन cbse में हमेशा इस loop law से क्वेश्चन आता ही रहता है, numerical आता ही रहता है my dear. इसके पीछे कारण ये है कि cbse में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस का वेटेज कम है, बिहार बोर्ड में बहुत ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ज़्यादा होता है और इसकी वजह से टाइम नहीं है कि लेंथी क्वेश्चन, बड़े क्वेश्चंस किए जाएं। तो loop law जब आप लगाएंगे तो क्वेश्चन बड़ा बनेगा और बड़ा बनने का मतलब कम से कम 5 नंबर में क्वेश्चन आएगा और 5 नंबर का क्वेश्चन का वेटेज तो ऑलरेडी कम है, 3 ही क्वेश्चन है और इतनी सारी थ्योरी भरी पड़ी है, डेरिवेशन भरे पड़े हैं, इसलिए बिहार बोर्ड में यहाँ से क्वेश्चन बहुत कम ही आता है, 5 नंबर के अंदर आता नहीं है, एक तरह से आप समझ जाइए। तो सेकेंड लॉ जो हमारा loop law है, ये जाहिर सी बात है आपकी बार किसकी बात होगी, बोला वोल्टेज की बात होगी। आपकी बार कितनी बात होगी, वोल्टेज की। चलिए मान लेते हैं ये कोई सर्किट का लूप है, देखेंगे ये रहा सर, ये मैंने बना दिया कोई सर्किट का, सर्किट का लूप। ये देखिए, आप अगर किसी अच्छे बुक्स में देखेंगे तो आपको ऐसे चारों कोने पे चार गो लाइन खींची हुई मिलेगी। इसका मतलब ये होता है कि ये किसी सर्किट का एक छोटा सा टुकड़ा है, पार्ट है, और इस पार्ट को ही हम लोग क्या बोलते हैं, लूप बोल रहे हैं my dear. ठीक, ये, ये, ये क्या है इसका ए बी सी डी, ये एक छोटा सा टुकड़ा है। मतलब ये लाइन का मतलब ये है कि ऐसा ही सर्किट, ऐसा ही पार्ट इधर भी जुड़ा है, इधर भी जुड़ा है, इधर भी जुड़ा है, इधर भी जुड़ा है, फिर उसमें से भी लाइन निकला होगा, वो भी बड़ा होगा, नहीं इंटीग्रेटेड एक बहुत बड़ा सर्किट होगा और उसका एक छोटा सा टुकड़ा हमने ये ले रखा है। ये चार लाइनें ये बताने की कोशिश कर रही हैं। ठीक, अदरवाइज आप बहुत सारे क्वेश्चन में देखेंगे नहीं भी बनाया गया था तो उससे कोई दिक्कत की बात नहीं है, बस हमें तो लूप से मतलब है, जो दिखेगा हम उसको लूप मान लेंगे। ठीक है, बोला ठीक है सर, ये रहा माइनस प्लस, इसको मान लेते हैं हम लोग ई वन, ये रहा आर वन, ये रहा are to और ये रहा ई टू, ये रहा आर थ्री और ये रहा ई थ्री। ठीक है, अब हम क्या करते हैं अपने हिसाब से कोई करंट, देखिए अगर आपको voltage law समझना है my dear तो आपको ये डायग्राम समझना पड़ेगा। क्या कहता है जरा ये देखेंगे। ये मान लेते हैं कि इसमें जो करंट फ्लो हो रही है वो I one है, ठीक है, इसमें जो करंट फ्लो हो रहा है वो आई टू है, यानी कि इसमें जो करंट फ्लो हो रहा है ये भी क्या होगा, I one ही होगा। ठीक, ये रहा इसमें करंट क्या है, I three. ठीक, हमने करंट का डायरेक्शन मान लिया। आप अपनी मर्जी से करंट का जो मर्जी करे डायरेक्शन बना लीजिए। किरचॉफ्स के, किरचॉफ्स के loop law में खासियत यही है कि आपकी मर्जी है, सेल से जो डायरेक्शन आप बनाना चाहें बना लें, आप, आप फ्री हैं। उसके पीछे रीजन ये है कि ये जो सेल लगा है, अब ये जो, ये जो किसी लूप का छोटा सा पार्ट है, यानी इधर कितने ताकतवर सेल लगा है आपको नहीं पता है, इधर कितना ताकतवर सेल लगा है आपको नहीं पता है। इसका मतलब ये है कि अगर इधर ज़्यादा ताकतवर सेल लगा हुआ है, बारह वोल्ट की जगह पंद्रह वोल्ट का लगा होगा, तो इसका इफेक्ट कम हो जाएगा और ज़्यादा वाला वोल्टेज की डायरेक्शन में क्या हो जाएगा, करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगा। इसीलिए करंट का डायरेक्शन ध्यान से समझिए जो मैं बोल रहा हूँ। हम लोग नॉर्मली क्या मानते हैं कि पॉजिटिव से करंट निकलता हुआ मानते हैं, तो अगर आपके ऊपर छोड़ा जाए तो आप इसी बात को फॉलो भी कीजिएगा कि भाई पॉजिटिव से हम निकाल के मानेंगे, ठीक है। तो किरचॉफ्स के loop law में ये क्या है, ये मैंडेटरी नहीं है कि आप करंट का डायरेक्शन किधर बना रहे हैं, आप करंट का डायरेक्शन किधर भी बना लीजिए, बस इसका साइन कन्वेंशन आपको फॉलो करना है। साइन कन्वेंशन फॉलो कीजिएगा, आपका आंसर आपको मिलेगा ही मिलेगा my dear. बस आप दिमाग में ये बैठा के रखेंगे। तो मैंने क्या किया, डायरेक्शन बना लिया कि भाई इसमें I one current flow हो रहा है, इसमें आई टू फ्लो हो रहा है, इसमें I three flow हो रहा है। तीन गो सेल बना लिया, तीन रेजिस्टेंस बना लिया, मेरी मर्जी थी। आपकी मर्जी है दो सेल दो रेजिस्टेंस बनाइए, चार सेल चार रेजिस्टेंस बनाइए, चाहे दो सेल पांच रेजिस्टेंस बनाइए, एक सेल दस रेजिस्टेंस बनाइए, जो मर्जी करे बना सकते हैं my dear, उसमें कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। अब जरा इनके लॉ पे आते हैं, तो हमने फोटो बना लिया। अब ये कहते हैं, क्या कहते हैं कि किसी भी सर्किट का जो कोई लूप होगा, यानी ये हमारा लूप क्या होगा, लूप का मतलब हम अगर बात करें तो A B C D A, loop का मतलब ये होता है कि जहां से शुरुआत होती है खत्म भी वहीं पे होगा। लूप का मतलब ये हो गया ए से शुरुआत हुआ तो ए पे ही खत्म होगा, जहां से चले थे वहीं आपको पहुंचना है। तो ये कहते हैं जो voltage law के अंदर कि किसी लूप के अंदर, किसी लूप के अंदर जो टोटल वोल्टेज होगा, सभी वोल्टेज यानी कि सभी पोटेंशियल डिफरेंस, अगर वोल्टेज को पोटेंशियल डिफरेंस हम कहें यहाँ पे और कहते भी हैं तो वोल्टेज या कह लें या पोटेंशियल डिफरेंस कह लें, तो जितना भी पोटेंशियल डिफरेंस होगा सभी का समेशन, सभी का योग जीरो के बराबर होता है। ध्यान दीजिए, जिस तरीके से उन्होंने करंट के बारे में बोला कि किसी जंक्शन पर सभी करंट का समेशन जीरो होता है, उसी तरीके से किसी लूप में सभी पोटेंशियल, सभी वोल्टेज का समेशन जीरो होता है, ऐसा वो बोलते हैं। बोला इसका दूसरा रूप क्या है, जैसे आपने उसमें दो लॉ बताया था, दो स्टेटमेंट बताया था, इसमें सेकंड स्टेटमेंट क्या हो गया, बोला जरा ध्यान से समझिए, अगर आप इसमें दिमाग लगाएंगे तो बहुत आसानी से समझ पाएंगे my dear. थोड़ा सा सोचिए जरा, देखिए मैं आपको बार बार एक ही चीज़ कहता हूं कि physics का मैक्सिमम टॉपिक कहाँ आके फंस जाता है, एनर्जी पे ही आके आता है my dear. ये बात ध्यान से देखिए, हम एनर्जी के फॉर्म में आपको समझाएंगे, जल्दी समझ में आ जाएगा। देखिए ये एक बैटरी था मान लीजिए, इसके पास कुछ एनर्जी होगी। बोला यहाँ भी एक सेल है, इसके पास भी कुछ एनर्जी होगी, और ये सेल है, इसके पास भी एनर्जी है। बोला इसकी एनर्जी कहाँ जाएगी? तो जो सर्किट में बॉल पंखा आप लगा के रखे हैं उसी सब में तो बटेगा। घर में आप चार बैटरी जोड़ लें इन्वर्टर के पास, तो वो चारों बैटरी आपके घर में सप्लाई ही तो करने वाली है, इस बात को समझिए आप। तो चार वोल्ट की एनर्जी कहाँ जा रही है? आपके बॉल, पंखे, टीवी, फ्रिज, कूलर, इसमें जा रही है। तो ये सिंपल सी बात है। तो जितनी एनर्जी सेल से निकली है उतनी ही एनर्जी किसमें कंज्यूम हो गई है? इन बॉल, पंखे, फ्रिज, कूलर में कंज्यूम हो गई है। यही बात तो ये इसमें कह रहे हैं। कितनी सिंपल बात है, ध्यान से समझिए, प्रैक्टिकल समझिए आपको इस चीज को। बोला इस सेल के पास जो एनर्जी है, इस सेल के पास जो एनर्जी है और इस सेल के पास जो एनर्जी है, ये जो भी एनर्जी होंगी यही एनर्जी किसमें बटेंगी, ये एनर्जी कौन लेगा my dear? बोला ये रेजिस्टेंसेस लेंगे, ये रेजिस्टेंस लेगा, ये रेजिस्टेंस लेगा, ये रेजिस्टेंस लेगा। रेजिस्टेंस का मतलब मान लीजिए पंखा जोड़ दिया है, फैन जोड़ दिया है हमने, ये एक फैन है, ये एक फैन है, ये एक फैन है। अब ये तीनों फैन क्या करेंगे? एनर्जी कंज्यूम करेंगे, और कहां से लेंगे? बोला बैटरी से लेंगे, सेल से लेंगे। इसका मतलब तो ये हुआ कि इनके पास जो एनर्जी थी अगर वो जोड़ दें तो सारी एनर्जी किसके बराबर होनी चाहिए? जो ये बॉल पंखे जो ले रहे थे, तीनों जो पंखे ले रहे थे एनर्जी, उसके बराबर होगी जितनी एनर्जी ये कंज्यूम कर रहे थे। हाँ, क्यों क्यों? क्योंकि एनर्जी क्या रहता है my dear? हमेशा कंजर्व। आपको पता है laws of conservation of energy क्या होता है? ऊर्जा हमेशा क्या रहती है? संरक्षित रहती है। ऊर्जा संरक्षण सिद्धांत आप सभी को पता है कि ऊर्जा जस्ट क्या होता है, एक रूप से दूसरे रूप में चेंजिंग होता है my dear. इसका मतलब इन सेलों के पास जो एनर्जी थी वो एनर्जी आपके बॉल पंखों ने ले लिया है। तो सेलों के पास जो टोटल एनर्जी अगर जोड़ देंगे सभी को तो किसके बराबर होना चाहिए? जो बॉल पंखे जो एनर्जी कंज्यूम कर रहे हैं उसके बराबर होनी चाहिए, क्योंकि एनर्जी कंजर्व रहती है, ये बात हमको पता है, बस वही करना है। इसका मतलब तो ये हो गया कि sir E one plus E two plus E three ये इक्वल होना चाहिए किसके? जो आपके इन यहाँ वोल्टेज कंज्यूम होगा, ये वोल्टेज जो लेगा, जो ये वोल्टेज लेगा my dear. तो इसको हम लोग थोड़ी देर में समझ लेंगे, लिखेंगे, लेकिन उससे पहले स्टेटमेंट लिख लेते हैं। तो मुझे आशा है ये क्या कहते हैं आप समझ गए होंगे कि किसी लूप में टोटल वोल्टेज का समेशन जीरो या जितने भी सेल लगे हुए हैं सेल के सभी एनर्जी, मैं एनर्जी में बात करता हूं हमेशा, लेकिन आप किस में बात कर लेंगे, आप पोटेंशियल में बात कर लेंगे कि जितना भी सेल होगा उसका पोटेंशियल, और यहाँ पे सेल के पोटेंशियल को हम लोग ईएमएफ बोलते हैं, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, विद्युत वाहक बल बोल रहे हैं। तो जितना भी विद्युत वाहक बल है, जितना विद्युत वाहक बल है सेलों का, वो सब विद्युत वाहक बल को अगर आप जोड़ दें तो जो आपका रेजिस्टेंस जो वोल्टेज लेगा उसके बराबर होता है। और एक रेजिस्टेंस आप सभी को पता है कि एक रेजिस्टेंस कितना वोल्टेज लेता है, ओम्स लॉ से हमको पता है sir V is equal to I R होता है। एक रेजिस्टेंस कितना वोल्टेज कंज्यूम करता है, लेता है, तो V is equal to I R, इतना वोल्टेज वो अपने पास लेता है। तो यहाँ का V is equal to I R, यहाँ का V is equal to I R, यहाँ का V is equal to I R, तीनों को जोड़ देंगे तो किसके बराबर होगा, E one plus E two plus E three. यही बात ये बोलते हैं। जरा स्टेटमेंट फटाफट लिख लीजिए, स्टेटमेंट लिखेंगे, चाहे एक मिनट रुक जाइए, मैं जरा इंक ले लेता हूँ वरना आपको दिखेगा नहीं। चलिए लिख लीजिए, the summation of all the potential differences in a loop of a circuit is equal to 0। और कितना परेशान कर रहा है ये कीड़ा, और करके लिख लेंगे, the summation of EMF of cell is equal to summation of all the potential, all the potential drop across the resistances। ठीक है, लिख लेंगे। ये बात तो पहले आप समझ ही चुके हैं और ये बात भी, the summation of EMF of all the cell, मतलब जितने भी सेल हैं सभी सेल का जो ईएमएफ है उसका समेशन किसके बराबर है, summation of all the potential drop across the resistance. जितने भी रेजिस्टेंस लगे हुए हैं सब रेजिस्टेंस में जितना पोटेंशियल ड्रॉप होगा उसके समेशन के इक्वल होता है। वीडियो रोक करके माय डियर आराम से लिख लेंगे और वो फोटो भी आपके ऊपर मर्जी है बना सकते हैं। आपके एग्जाम के लिए स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट है माय डियर, स्टेटमेंट। ठीक है, लिख लीजिए, मिटा दे रहा हूं, अब हिंदी में लिख दे रहा हूं। हिंदी मीडियम के बच्चे काफ़ी परेशान रहते हैं, हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए हिंदी में लिखना बहुत ज़रूरी है। चलिए लिखिए, फटाफट लिखेंगे।
किरचॉफ के बंदपास के नियम के अनुसार किसी लूप में सभी विभवांतर का योग शून्य के बराबर होता है। सभी विभवांतर का योग क्या होता है? शून्य के बराबर होता है। अथवा, अथवा में लिख लेंगे, अथवा में लिख लेंगे, अथवा शॉर्टकट में से लिखने की कोशिश कर रहा हूं, लूप में सभी सेलों के, सभी सेलों के विद्युत वाहक बल का योग, योग प्रतिरोधों के, प्रतिरोधों के अक्रॉस विभवांतर के योग के बराबर होता है। अगर नहीं दिख रहा होगा तो मैं बोल दे रहा हूं, लूप में जितने भी सेल हैं सभी सेलों में विद्युत वाहक बल, सभी सेलों के विद्युत वाहक बल का जो योग होगा वो प्रतिरोध में जो विभवांतर होंगे, प्रतिरोध के क्रॉस जितने भी विभवांतर होंगे सभी विभवांतर के योग के बराबर होता है। यही voltage law बोलता है। स्टेटमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है my dear, तो आप स्टेटमेंट वीडियो रोक करके आराम से जरूर लिख लीजिएगा। अब जो है इसके हिसाब से अगर देखा जाए तो जरा लिख देंगे हम लोग, summation of E is equal to summation of I R. Formula के रूप में भी हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे तभी तो हमें नंबर मिलेगा my dear, केवल लैंग्वेज लिखने से नंबर नहीं मिलेगा, हमें फार्मूला भी रिप्रेजेंट करना पड़ेगा। जैसे current law में मैंने आपको दिखाया I one plus I two plus I three plus I four equal to zero, वैसे ही आप यहाँ भी फार्मूला के रूप में रिप्रेजेंट कर देंगे। अभी किरचॉफ्स ने यही बोला, ये देखिए ये जो साइन बड़ा सा ऐसा साइन लगा हुआ है ना, ये समेशन का साइन है। ये किसका साइन है? समेशन का।
जोड़ का साइन है, योग, योग का चिन्ह होता है। बहुत बच्चों को पता होगा, कुछ को नहीं पता भी होगा। ये समेशन का साइन है, मतलब ई, ई मने विद्युतवाहक बल, जितना विद्युतवाहक बल है सभी विद्युतवाहक बल का योग, ये बता रहा है योग का साइन, जोड़ना है आपको। सभी विद्युतवाहक बल का जोड़ किसके बराबर होगा, ये देखिए I R, I R Ohm's law बोलता है, I R क्या होता है, बोला वोल्टेज होता है, बोला कहाँ, रेजिस्टेंसेस में, तो रेजिस्टेंस में जितना भी वोल्टेज होगा सभी का योग के बराबर होता है। तो आप लिख देंगे तो बहुत आसानी से आपको दो में दो मार्क्स मिल जाएंगे। तो किरचॉफ्स का लॉ अगर आपके एग्जाम में आता है my dear, तो दोनों लॉ आपको लिखना पड़ेगा। दोनों लॉ के लिए जो स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग जो फॉर्मूला बना है वो आपको रिप्रेजेंट करना होता है my dear. मुझे आशा है आपको ये चीज़ ही दोनों लॉ आपको बहुत आसानी से समझ में आ गया होगा। अब जो है लास्ट फटाफट कंप्लीट करते हैं दो मिनट में इसका साइन कन्वेंशन, चिन्ह परिपाटी। अगर आपको चिन्ह परिपाटी नहीं आता है तो आपसे क्वेश्चन नहीं बनने वाला है, ये दिमाग में बैठा लीजिए। अगर जो है आपका loop law में आपको साइन कन्वेंशन नहीं आता है तो आपके लिए बहुत बड़ी समस्या होने वाली है। तो मैं जो लिखूंगा साइन कन्वेंशन वो सबसे अलग है, आप इस सही साइन कन्वेंशन को फॉलो करेंगे, चाहे आप किसी भी कोचिंग इंस्टीट्यूट में my dear पढ़ते हो या कहीं पे वीडियो पढ़ते हो, आप बस मेरी रिक्वेस्ट है कि बस आप यही साइन कन्वेंशन फॉलो कीजिएगा जो मैं बता रहा हूं, तभी जाकर के आप 100% करेक्ट होंगे किरचॉफ्स के loop law को क्वेश्चन को करने में। क्या करना है आपको my dear, पहला नंबर में आप करना क्या है, फर्स्ट में सेल के लिए, सेल के केस में हमें क्या करना है, सेल के केस में अगर आप पॉजिटिव से निगेटिव की ओर जा रहे हैं, देखिए ट्रिक है, ट्रिक में लिखा रहा हूं आपको, सेल के केस में, किसके केस में, सेल के केस में, सेल के केस में अगर हम पॉजिटिव से निगेटिव जा रहे हैं तो वोल्टेज को निगेटिव लेना है। क्या लेना है, निगेटिव। ध्यान से लिखिएगा इसको, ठीक। अगर हम निगेटिव से पॉजिटिव जा रहे हैं तो सेल को पॉजिटिव लिखना है, ठीक है। ये पहला नंबर नोट हो गया, एकदम ट्रिक में बिना किसी लैंग्वेज का आप समझ जाइएगा। प्लस से माइनस आप जा रहे हैं, माने लूप में अगर ए से बी हम जाएंगे तो ए से बी में हमको सेल मिलेगा ही, तो इस सेल में हम क्या देख रहे हैं कि हम प्लस से माइनस की ओर जा रहे हैं। तो जब प्लस से माइनस की ओर जाइएगा आप तो सेल का विद्युतवाहक बल कैसा लेना है, निगा-, नेगेटिव लेना है। कैसा लेना है, निगेटिव। तो ई वन कैसा लेंगे, माइनस ई वन लेंगे, यही साइन कन्वेंशन है। अब बोला रेजिस्टेंस के केस में, रेजिस्टेंस के केस में, बोला रेजिस्टेंस के केस में आप देखेंगे करंट का डायरेक्शन, यहां भी एक वोल्टेज है, यहां भी वोल्टेज है, ये वोल्टेज दे रहा है और ये वोल्टेज लेने वाला है। तो रेजिस्टेंस क्या करेगा, रेजिस्टेंस के केस में देखेंगे क्या, if direction of current is along with, along with us, तो क्या ले लेंगे, निगेटिव। मैं इसको ऊपर लिख दे रहा हूं साइन कन्वेंशन में। रेजिस्टेंस के केस में if direction of current is along with us, मतलब हम जिधर जा रहे हैं करंट का डायरेक्शन भी अगर उधर ही है तो क्या लेना है, निगेटिव लेना है। क्या लेना है, निगेटिव। इसी बात को सेकंड बात को लिख देता हूं, फिर हिंदी में लिख दूंगा जल्दी से। If direction of current is opposite with us, तब क्या लेना है, पॉजिटिव लेना है my dear. अगर हमारे अपोजिट में हम जिधर जा रहे हैं उसके उल्टा अगर करंट फ्लो हो रहा है तो कैसा वोल्टेज लेना है हमको my dear, negative, positive voltage लेना है। कैसा वोल्टेज लेना है, पॉजिटिव वोल्टेज हमें लेना है my dear. यहां ले लेंगे, आप चाहे तो यहां लिख सकते हैं निगेटिव भी, निगेटिव वोल्टेज, और यहां पे लिख सकते हैं पॉजिटिव वोल्टेज। भी से वोल्टेज समझ जाइएगा। हिंदी में लिख लीजिए फटाफट से। जो सेकंड आपको लिखा रहा है रेजिस्टेंस के केस में, इसमें हिंदी में लिख लेंगे पहला नंबर, फर्स्ट नंबर क्या लिखा है, यदि धारा की दिशा हमारे जाने के दिशा में हो तब क्या लेना है, निगेटिव वोल्टेज लेना है। क्या लेना है, निगेटिव लेना है वोल्टेज। यदि धारा की दिशा हमारे जाने के विपरीत दिशा में हो, विपरीत दिशा में हो, तब आपको क्या लेना है माय डियर, पॉजिटिव वोल्टेज लेना है। ठीक है, ये बना लेंगे, ये इंग्लिश वाले लिख लेंगे, ये हिंदी वाले लिख लेंगे। तो ये था माय डियर हमारा क्या, किरचॉफ्स का सेकेंड लॉ। हम करंट जिस दिशा में जाएंगे, जिधर हम जाएंगे माय डियर, करंट भी हमारा उधर ही होना चाहिए। जिधर हम जाएंगे करंट भी उसी डायरेक्शन में हो, तो उस करंट को हम निगेटिव ले लेंगे और वहाँ का वोल्टेज भी निगेटिव हो जाएगा। और हम जिस डायरेक्शन में जा रहे हैं अगर करंट उसके अपोजिट में होगा तो वहाँ के वोल्टेज को क्या ले लेंगे, पॉजिटिव मान लेना है। तो आज का लेक्चर था किरचॉफ्स का law, first law, second law, उसको एक एग्जाम्पल के तौर पर भी मैंने समझाने की कोशिश किया। तो ज़बरदस्त तरीके का एक टॉपिक था आपका, एग्जाम के व्यू से अगर देखा जाए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक था माय डियर। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए क्योंकि एग्जाम की व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है माय डियर।